ज़िंदगी ज़िंदगी क्या है? ये सवाल बड़ा अजीब सा है, बड़ा ऑकवर्ड सवाल है, बट मैं ज़िंदगी की बात नहीं कर रहा, मैं ज़िंदगी में आने वाले वाक़यात की बात कर रहा हूँ। हर पल, हर दिन, हर लम्हा कुछ नया लेके आता है, कुछ डिफरेंट लेके आता है, और मोस्ट ऑफ the times चीज़ें इस तरह से बदलती हैं, इस तरह से हमारे सामने आती हैं जिनके बारे में हमने सोचा नहीं होता कि वैसा होगा, तो हमें सरप्राइजेस मिलते हैं, और वो सरप्राइजेस सम टाइम पॉजिटिव होते हैं, सम टाइम नेगेटिव होते हैं। और यही ज़िंदगी की एक्साइटमेंट है, मैं बताऊँ आपको, यही ज़िंदगी की इंजॉयमेंट है। अगर सब कुछ आपको पहले से पता हो, अगर आपको पहले से जानते हो कि what is gonna happen, तो क्या मज़ा है फिर। हर चीज़ पता हो, पहले से शेड्यूल हो, ये होगा, ये होगा, ये होगा, आज ऐसा गुजरेगा, आज का दिन ऐसा एग्जैक्टली ऐसा गुजरेगा, यानी एक एक लम्हे का आपको पहले से पता हो, तो ज़िंदगी की एक्साइटमेंट ख़त्म हो जाएगी, इंजॉयमेंट ख़त्म हो जाएगी। तो एक्साइटमेंट क्या है? एक्साइटमेंट है कुछ नया, डिफरेंट सरप्राइजेस, और यही वो सरप्राइजेस है जिनसे हम अनफॉर्चुनेटली डरते रहते हैं, हम भागते हैं, हम कहते हैं कि पता नहीं क्या होगा, परेशान रहते हैं। परेशान किस चीज़ से होते हैं? uncertainty से होते हैं। हम अनसर्टन होते हैं कि पता नहीं आज क्या होगा, पता नहीं मैं इन लोगों से सामने मिलूंगा तो पता नहीं क्या होगा, किस तरह से हमारे मामलात तय पाएंगे, या मेरा दिन का आज का कितना अजीब, कितना अच्छा होगा, ऑफिस में कैसा रहेगा। uncertainty हमें बुरी लगती है, लेकिन रियलिटी ये है, एक एक लम्हा हमारी लाइफ का uncertainty पे मुश्तमिल है। चाहे हम कितनी ही प्लानिंग कर लें, कितनी ही स्पेसिफिक डिटेल में जाके इंश्योर करने की कोशिश करें कि ये वैसा हो जैसा हम चाहते हैं, लेकिन नहीं होता वैसा। चीज़ें चेंज हो जाती हैं, चीज़ें हमारे कंट्रोल से बाहर होती हैं। तो क्या हाल है, क्या हाल है इस एंग्जाइटी का जो हमें फील होती है जब चीज़ें हमारे मुताबिक नहीं होती और जब हमें पता नहीं होता क्या होने वाला है। एक तो ये है ना कि कुछ हो चुका गलत जो हमारे मुताबिक नहीं हुआ, that's we can understand it, हम उसको समझ सकते हैं, उस, उसको ठीक कर सकते हैं अगर कुछ गलत है। लेकिन असल मामला तब आता है जब कुछ होने वाला होता है and we don't know what is gonna happen, और हम परेशान रहते हैं, हम फिक्र में रहते हैं कि ये जो होने वाला है ये हमारे हक में है या हमारे खिलाफ है, अब पता नहीं क्या होगा। जिस तरह किसी गेम में, किसी मैच में, किसी स्पोर्ट्स के अंदर आपको पता नहीं होता क्या होना है। अगर वो पता चल जाए कि रिजल्ट क्या आना है तो क्या वो एक्साइटमेंट रहेगी, क्या वो मज़ा आएगा गेम देखने का?
नहीं आएगा। आप पहले से ही जानते हैं क्या होना है, लेकिन उसका एक्साइटमेंट कैसे है, वो वो एंजॉयमेंट क्या होती है जब हमें नहीं पता कि हमारी टीम जीतेगी या हारेगी, जब हमें नहीं पता जिसको हम सपोर्ट कर रहे हैं वो अच्छा परफॉर्म करेगा या उसके खिलाफ अच्छा परफॉर्म किया जाएगा। जब हमें नहीं पता होता तब मज़ा आता है गेम का, चाहे आखिर में हम हारें या जीतें, लेकिन जो गेम हम देखते हैं उसमें एंजॉयमेंट होती है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम हार जाते हैं आखिर में, लेकिन हम कहते हैं यार मैच का मज़ा बड़ा आया देखने का। इवन हारने के बाद भी हम कहते हैं मैच बड़ा कांटेदार मुकाबले का था, मज़े का था, बड़ी uncertainty थी, आखिर तक नहीं पता था क्या होना है। नाउ इसी एग्जाम्पल को अपनी ज़िंदगी पे जाके ज़रा फिक्स करें और फिर देखें कि वहाँ पे क्या हम ऐसे ही करते हैं? नहीं, हम ऐसा नहीं करते। मोस्टली हम चाहते हैं हर चीज़ हमें पहले से पता हो, और हम ये चाहते हैं कि फ्यूचर में जो कुछ होना है वो हमें बता दिया जाए, कोई ऐसा तरीका हो, हम अपनी किस्मत का हाल जानने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोग तो सितारों के चक्कर में रहते हैं और उन उनके ज़रिए अपनी फ्यूचर के हालात जानने की कोशिश करते हैं, because they can't stand uncertainty. और मेरा आज का ये सबक यही है मेरे अपने लिए और आपके लिए कि हमें अपने आप को uncertainty से कंफर्टेबल बनाना है। हमें अपने आप को इस तरह से डेवलप करना है मेंटली कि हम परेशान ना हो क्या होने वाला है। Whatever is gonna happen will happen, you can't stop it, you can do something before it is happening. उसको अपने हक में करने के लिए वो कोशिश आप करें, वो चाहे इम्तिहान है, चाहे कोई मैच है, चाहे कोई बिजनेस डील है, चाहे कोई रिलेशनशिप है, और what ever it is, चाहे वो हेल्थ के इश्यूज हैं जिनको आप रिजॉल्व करना चाहते हैं। You can may have time कि आप एक सर्टन टाइम से पहले अपने आप को, सेहत को बेहतर कर लें, उसके लिए आप जो भी प्रिकॉशन लें, कोई है एक्सरसाइज करें, whatever you do, but आपके पास एक विंडो है, एक अपॉर्चुनिटी है, उसको इस्तेमाल करें। लेकिन कभी भी ऐसा ना करें कि हर चीज़ आपके कंट्रोल में आ, आ जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है और ऐसी कोशिश फजूल है, वक्त का ज़िया है और ऐसी एफर्ट ज़ाया हो जाएगी, ऐसी एफर्ट बेमानी है। तो हमने करना क्या है, हमने अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करना है हर हाल में, हर सूरत हाल में uncertainty से, यानी गैर यकीनी कैफियत से, ऐसी कैफियत जो हमारे सामने आ सकती है, हमें नहीं पता क्या होने वाला है, चाहे वो किसी भी ज़िंदगी के पहलू में हो, हमें कंफर्टेबल होना है उससे। हमें अपने आप को रिलैक्स, इजी रखना है और रेडी रहना है मेंटली हर तरह की सिचुएशन को फेस करने के लिए, और ओपन रहना है। बेसिकली ओपन इस तरह से रहना है कि ज़िंदगी जहाँ ले जाए ले जाए हमें जहाँ लेके जाना चाहे, हम उस रुख में मुड़ जाएं। कभी पानी को ऑब्जर्व किया है? पानी एक बहुत बड़ी ताकत है और पानी बेसिकली ज़िंदगी की तरह की मिसाल है, क्योंकि ज़िंदगी का आप कह लें पानी एक एसेंस है। अगर पानी को आप ऑब्जर्व करें, कहीं से गिराएं आप एक जगह से और देखें वो किस तरह से अपना रास्ता बनाता है। वो रास्ता ऐसे बनाता है कि अगर उसके सामने कोई रुकावट आती है तो उसे लड़ता रहता नहीं है, वो मुड़ जाता है, वो शेप कर लेता है अपने आप को उसके मुताबिक। और इस तरह से जिस बर्तन में डालें उस बर्तन के हिसाब से ढल जाता है। काश हम अपने आप को, अपनी पर्सनैलिटीज़ को इतना फ्लेक्सिबल कर लें कि हम भी ढल जाएं उस इन्वायरमेंट में, उस माहौल में, उस सिचुएशन में जो सिचुएशन हमारे सामने है, और अपने आप को मोल्ड कर लें, अपने आप को फ्लेक्सिबल बना लें, तो हमें uncertainty कुछ नहीं कहेगी। हम रिजिलियंट हो जाएंगे क्योंकि हमें पता होगा कि कैसी ही सिचुएशन हमारे सामने आ जाए, हम रेडी हैं उसे डील करने के लिए, क्योंकि हम अपने आप को चेंज करने को तैयार हैं उस सिचुएशन के मुताबिक। सो uncertainty के साथ पीस डेवलप करें, उसके साथ कंफर्टेबल हो जाएं। ये ज़िंदगी का एक बहुत इम्पॉर्टेंट लेसन है जो हमें सीखना है, जिस पे हमें अमल करना है और जो हमें तरक्की की नई राहों पे, हमें आसानियों की तरफ, हमें ज़िंदगी की इंजॉयमेंट की तरफ, हमें बेहतरी की तरफ लेके जाएगा। आ, कहना आसान है, करना मुश्किल है, क्योंकि it needs change within, you know, इस छो, छोटी सी खोपड़ी है ना हमारी, उसके अंदर चेंज की ज़रूरत है। और ये फिज़िकल फ्लेक्सिबिलिटी शायद नहीं है, ये this is about mental flexibility, changing ourselves mentally, becoming more resilient and being open to new opportunities, new situations, new events that may come in front of us at any moment of time. तो जो लोग uncertainty को, गैर यकीनी कैफियत को डील करना सीख जाते हैं, वो फिर मुश्किलात से नहीं घबराते, वो फिर नए नए एडवेंचर करते हैं, नए बिजनेस खोलते हैं। उन्हें पता है कि कुछ भी बिजनेस में हो जाए, they can deal with it. वो नए नए काम करते हैं, नए लोगों से मिलते हैं, नई जगहों पे जाते हैं। They are just, you know, curious, they are just, they become just more adventurous. जो वो लोग जो गैर यकीनी सिचुएशन से डील करना जानते हैं। सो, उसका तरीका ये है कि अपने आप को आहिस्ता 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 डेवलप करें, आहिस्ता आहिस्ता अपने जहन में सबसे पहले ये बात रखें हमेशा, हर वक्त, कि किसी वक्त भी कुछ भी ऐसी सिचुएशन आपके सामने आ सकती है जिसको आपने कभी सोचा ही नहीं था, जिसका कभी गुमान नहीं किया था, वो सिचुएशन भी हमारे सामने वारिद हो सकती है, तो हमें उसके लिए तैयार रहना है।
यार ऑब्वियसली हम हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर तो किसी चीज़ के लिए नहीं हो सकते, but we can be prepared mentally कि अगर कोई आ जाती है कोई अजीब सिचुएशन जिसका हमने कभी नहीं सोचा, तो मैं घबराऊंगा नहीं, मैं परेशान नहीं होऊंगा, मैं उसको एनालाइज करूंगा, समझने की कोशिश करूंगा और देखूंगा उस सिचुएशन में मैं क्या कर सकता हूं या मुझे किस तरह से रिएक्ट करना चाहिए। This is the simple thing that we need to tell ourselves, और ये हमें बेयकीनी की कैफियत से, अनसर्टेन सिचुएशन से डील करने का एक बेहतरीन औजार, एक बेहतरीन टूल फ्राहम करती हैं। और this is about mentality. I am repeating it again and again. We need to become resilient and open to new situations, new events, new people, new opportunities, and everything that comes in our life for the first time. So be prepared, be ready to face anything that you may have never experienced before.
उम्मीद है आपको इस वीडियो में कोई एक बात ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं कर लेते? वीडियो के नीचे मौजूद रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और साथ ही बेल आइकॉन को एक दफ़ा दबा दें ताकि आपको मज़ीद ऐसी वीडियोस मिलती रहें जिनको देख के आप अपनी ज़िंदगी में इम्प्रूवमेंट लाते रहें।